जय माँ लक्ष्मी, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में। तो मित्रों, Narak Chaturdashi पर हम जलाते हैं यम का दीपक। तो कैसा होना चाहिए यम का दीपक आज मैं बताऊंगी और साथ ही बताने वाली हूँ सही दिशा और जलाने का समय। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नरक चतुर्दशी का दिन बेहद विशेष माना जाता है। इसमें यम चतुर्दशी व छोटी दीपावली के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन लोग भगवान कुबेर, देवी लक्ष्मी, भगवान धन्वंतरी और यमदेव, जिन्हें मृत्यु का देवता माना जाता है, उनकी पूजा करते हैं। हिंदू धर्म में इस दिन का बड़ा खास धार्मिक महत्व है। वहीं यह महत्वपूर्ण अवधि में यम के दीपक जलाने का भी विधान है, जो नरक चतुर्दशी की शाम को किया जाता है। तो आइए इस विधि को हम जानते हैं कि कैसे हमें दीपक जलाना चाहिए। सबसे पहले तो मैं बताऊंगी आपको यम का दीपक कैसे तैयार करना है। छोटी दीपावली के दिन शाम के समय प्रदोष काल में गेहूं के आटे का एक दीपक बनाएं, फिर चार बाती तैयार कर लें। उसमें दीपक में आप जो है सरसों का तेल डालें। उसके बाद दीपक के चारों ओर गंगा जल छिड़के। इसके पश्चात घर के मुख्य द्वार पर दक्षिण दिशा की ओर इस दीपक को जला कर रखें। दीपक के नीचे जो है आप कोई अनाज जरूर रखें, खाली दीपक डायरेक्ट भूमि पर ना रखें। तो मित्रों, कुछ लोग यम का दीपक नाली के पास या अन्य किसी स्थान पर रखते हैं। दीपक जलने के बाद पूरे समर्पण, विश्वास और भाव के साथ भगवान से प्रार्थना करें और अपने परिवार की खुशहाली के लिए आशीर्वाद मांगे। तो मित्रों, इस तरीके से आपको यम का दीपक जलाना है। अब यम के दीपक का धार्मिक महत्व भी है, जो कि मैं आपको बताती हूँ। तो मित्रों, यम का दीपक हिंदुओं के बीच बड़ा धार्मिक महत्व रखता है। यह दिन पूरे देश में बड़ी श्रद्धा के साथ मनाया जाता है। भगवान यम इस दिन शुभ दिन पर पूजे जाने वाले देवताओं में से एक है। इस दिन प्रदोष काल के दौरान लोग चार मुखी दीपक जलाते हैं और वहीं दक्षिण दिशा की ओर रखते हैं, जो यम देव को समर्पित है। ऐसा माना जाता है कि जो लोग यह चार मुखी दीपक जलाते हैं उन्हें मृत्यु के भय से राहत मिल जाती है, क्योंकि भगवान यम उनकी स्वयं रक्षा करते हैं, उन्हें लंबे जीवन और कल्याण का आशीर्वाद देते हैं। इसके अलावा इससे अकाल मृत्यु से भी बचा जा सकता है। और बता दें, छोटी दीपावली एकमात्र ऐसा दिन है जब लोग मृत्यु के देवता भगवान यम की पूजा करते हैं। तो इस तरीके से आपको यम का दीपक निकालना है छोटी दीपावली के दिन। तो मित्रों, वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जल्दी से कर लें।